जह हिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हिन्दी साइथ के बहुत भी मत्पूल कोशन लेकर आया है 500 प्रिशनों की अपनी सीरेज है भाग अपना 5-4 भाग अपलोड हो चुके हैं भाग भी आप देखना ना भूलें और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और पर क्लिक करें यह बताना है राज सेखर ने दंडी ने भरत मुनी ने या मममट ने तो कॉस्चन नमबर 101 है अपका यहां पर आपका सही आंसर होगा राज सेखर आपके लिए आफनी में कमेंट की माद्धाम से जरू बताना कि कितने कॉस्चन आपके यहां पर सही हुए है अंगला कॉस्चन है यहां पर कि जहां उपमे में उपमान की संभावना ब्यक्त की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है तो जहां उपमे में उपमान की संभावना ब्यक्त की जाए वहां पर कौन सा अलंकार होता है उपमा उत्प्रिक्षा रूपक अनुप्रास चार विकल्प हैं और आपका सही आंसर है question number 102 का right answer है क्या है right answer उत्रिक्षा आपका है राइट answer है विकल्प number B आपका सही answer अंगले question है इलाचंद जोसी ने उपन्यासों में एथार्थवात का रूप मिलता है तो क्या है इसका सही answer question number 103 का right answer बताना है चार विकल्प है आंसर बनता है तो आप comment में जरूर बताएं और इसका जो सही answer है भै है आपका विकल्प number D यानि की मनुब्यग्यानिक मनुब्यग्यानिक आपका है यहाँ पर सही answer है विकल्प number D जिनो नहीं बताया उनका सही answer अंगला question हिंदी साहित का प्रतम स्वाचंदता बादी कभी कौन है स्वाचंदता बादी कभी पूँचा है आपसे यहाँ पर हिंदी साहित का जैसंकर प्रसाद, महादेवी बर्मा, स्रीधर पाठक या पंत तो question number 104 का यहाँ पर जो सही answer है वहें आपका विकल्प number C आपका right answer है यानकी स्रीधर पाठक आपका right answer होगा स्रीधर पाठक आपका सही answer है अंगला question है भरतमुनी ने काभी गुणों की संख्या कितनी मानी है तो यहाँ पर आपके लिए भरतमुनी जी के अनुसर बताना है कि काभी गुणों की संख्या इन्होंने कितनी मानी है सत्तर, तीन, अड़तालिस या दस तो चार विकल्प है और भरतमुनी ने काभी गुणों की संख्या मानी है question number 105 का right answer होगा आपका क्या होगा right answer विकल्प number D यानी की इन्होंने 10 मानी है 10 आपके यहाँ पर सही answer है चंद माला की रचेता कौन है question number है आपके 106 यहाँ पर चंद माला की रचेता बताना है तो कौन है चंद माला की रचेता तो question number 110 का right answer होगा आपका हैं पर बिकल्ब नमबर B यानि की के सब्दास के सब्दास आपके हैं पर सही आंसर है अंगला कॉस्चिन है आपका 107 अलंगकर संपर्दाय की प्रवच तक आचारिय कौन है तो कौन है आनन्द बर्दन या भामन, भरतमुणी या भामाई, तो चार विकल्प है, question number 107 है, अलंकर संपरदाय की प्रवर्टक आचारिय कौन है तो question number 107 का आप कहाँ पर जो right answer है भै होगा भामाई विकल्प नमबर D, आप कहाँ पर right answer है, भामाई जिन्नों नहीं बताया है, उनका सही answer है, छल नामक 34 वा संचारी भाव माना है तो किसने माना है, यहाँ पर आपके लिए बताना है, चार विकल्प हैं आपके सामने, और आपके यहाँ पर right answer होगा, देव कभी देव कभी आपके यहाँ पर right answer है देव कभी ने, जो है छल नामक 34 वा संचारी भाव इन्हों माना है अंगला कोस्चन है मीरा की भक्ती मानी जाती है तो मोस्ट इंपॉर्डन कोस्चन है मीरा की भक्ती किस प्रकार की मानी जाती है दास्त भाव की मादवर रिभाव की देन भाव की यह सक्थ भाव की तो मीरा की भक्ती मानी जाती है कोस्चन नमबर 109 का यहाँ पर जो सह प्रकासन इंदोर से होता है तो पत्री का बताना है जिसका प्रकासन वद्द प्रदेश के इंदोर सहर से होता है तो नया विकल्प बसुधा या साक्षटकार या बीनला चार विकल्प है कौस्चन नमबर 110 का राइट आंसर बताना है और 110 का राइट आंसर है बीनला विकल्प नमबर डी आपके यहाँ पर right answer है विकल्प नमबर डी आपका सही answer है अंगले question है मिर्गावती किस की रचिना है उस्मान की या कुतुबन की जायसी की या मंजण की 4 विकल्प है आपकी यहाँ पर मिर्गावती किस की रचिना है question number 111 है और बहुत ही महत्यपूर्ण आपका question है तो मिरगाबती जो रचना है एह है किसकी कुतुबन विकल्प नंबर आपका B right answer होगा विकल्प नंबर B जो नहीं बताया है उनका right answer है निम्न मेंसे पश्चिमी हिंदी की भासा नहीं है नहीं है एह बताना है तो कौन सी नहीं है बुन्देली, मैथली, खड़ी बोली या ब्रजभासा तो question number 112 का right answer है मैथली विकल्प नंबर C आपके हैं पश्चिमी हिंदी की भासा नहीं है मैथली आपका right answer निम्न मेंसे के श्चित्र में ब्रजभासा नहीं बोली जाती है तो नहीं बोली जाती है एटा, जहांसी, आगरा में अनपुरी चार विकल्प हैं तो कहां पर नहीं बोली जाती है ब्रजभासा बहच्छेत्र बताना है question number 113 का right answer है विकल्प number C यानि की जहांसी आपके हैं पर right answer है बिल्कुल सही जहांसी आपका right answer question number 114 देख लेते हैं कि जैसंकर प्रसाद का प्रथम नाटक है तो जैसंकर प्रसाद जी का प्रथम नाटक सज्जन या कल्याणी परिणाय या करोणालय या क्राश्चित question number 114 का right answer है आपके हैं पर बिकल्ब नंबर क्या होगा right answer बिकल्ब नंबर 1 यानिकी सज्जन आप कह हैं पर सही आंसर है जैसंकर प्रसाद जी का प्रथम नाटक है अंगला question है उन्वे से किस ने समयश्या प्रदान नाटकोंकों की रचना की है समस्य प्रदान नाटकों की जो रचिना की है वह बताना है किसने की है ब्रंदावन लाल भर्मा हरी किष्ण प्रेमी लक्ष्मी नारान मेस्र गोबिंद बल्लप पंत है कौस्चन नमबर 115 है और 15 का राइट आंसर है विकल्प नमबर भी आपका राइट आंसर लक्ष्मी नारा का संपातन कारे किस ने किया है बाल मुकुन दुगप्त भारते हैं दू बालकृष्ण भट्टे या प्रताब नारायन मिस्वे question number 116 है अपने यहापर और इसका जो सही आंसर है वहे आपका विकल्प नंबर बी यानि की बालकृष्ण भट्टा आपका राइट आंसर है अंगला question है आदे अदूरे किसकी नाट्टे किरती है आदे अदूरे नाट्टे किरती है एह किसकी मौहन राकिस धर्मविर भारती जैसंकर प्रसाद या ब्रंदा वनलाल भर्मा तो question number 117 का राइट आंसर है आपका यहापर विकल्प नंबर एक यहाँ पर र राइट आंसर है अंगला question है कि कभी और कभी ता निवन्द की लेखक है कभी और कभी ता निवन्द की लेखक बताना है question number 118 का राइट आंसर बताइए कौन है महावीर प्रसाद दुवेदी वालकिष्ण भट्ट हजारी पर साथ दुवेदी या आचार रामचंद सुकले क कभी और कभी ता निवन्द की लेखक है महावीर प्रसाद दुवेदी आप कहां पर सही आंसर होगा अंगले question है आप कहां पर कि आचरण की सब्वेदा निवन्द की लेखक है question number 119 आचरण की सब्वेदा निवन्द की लेखक है महावीर प्रसाद दुवेदी चंद धर्च बताना है और इसका जो सही आंसर है करोणा विकल्प नमबर भी आपका Right आंसर होगा करोणा जिननों नहीं बताया है एहाँ पर सही आंसर है उनका करोणा आपका Right आंसर अंगला question है इनमें तो क्वीता पूँचा है तो क्वीता पूँचा है कि निर्चारarmता जुही की कली, राम की भक्ति पूजा, सक्ति पूजा या नौका बिहार तो question number 121 का right answer बताना है और 121 का right answer है आपका विकल्ब नंबर आपका D right answer है नौका बिहार जिन्हों नहीं बताया है उनका सही answer होगा नौका बिहार चाया बाद, बहत्री में सामिल नहीं है तो कौन नहीं है महादेवी बर्मा, पंत, नराला यहाँ पर नराला, नराला जो हैं दो बार विकल्ब हो चुकी है तो बताये क्या होगा इसका right answer कौन सामिल नहीं है इसमें question number 122 और 122 का right answer है विकल्ब नमबर एक यानिकी महादेवी बर्मा महादेवी बर्मा विकल्ब नमबर एक आपका right answer है अंगला question है कि कामाईनी किस परकार का महाकाब्ब है याद रखना है कामाईनी एक महाकाब्ब है तो किस परकार का है भावपरधान विकल्प नमबर B आपके हैं पर राइट आंसर है कामाईनी एक जो है महाकाब्ब है और एक किस परकार का महाकाब्ब है भापरधान निम्न मैंसे गोदान उपन्यास का पात्र नहीं है तो इसके पात्र नहीं है गोदान जो उपन्यास एक गोदान क्या है इस प्रकार का question बनी तो एह उपन्यास है तो इसके पात्र नहीं है धनिया या होरी या सूर्दास या है महता तो question number 124 का right answer यहाँ पर आपके लिए बताना है और question number 124 का right answer है विकल्प number C यानि की सूर्दास सूर्दास आपका यहाँ पर right answer है अंगला question है निम्नमय से कौन आंचले को पन्यासकार है आंचले को पन्यासकार पूंचा है तो question number 125 का right answer बताना है आज का आखरी question तो निम्नमय से कौन आंचले को पन्यासकार है तो आपका सही answer है कौन है फणिस्वर नातरयनू विकल्प number D आ आपका right answer है तो इस प्रकार यहां पर आप अपने 125 वीडियो में आपके 25 कॉस्चन कंप्लीट हो गए है तो आप आपके लिए बताने कि 25 कॉस्चन में से आपने कितने कॉस्चन सही किये हैं कमेंट में जरू बताएं और आज की वीडियो में बस इतना ही सब लोग वीडियो को लाइक कर लें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप कहां तब पहुंचें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो वीडियो देख सकें तो आज की वी लोगां के लिए धन्यवाद जये हैंदर